इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका फ़ोन बहुत हैंग हो रहा है तो इसका मतलब उसमें वायरस आ गए हैं। वायरस को कैसे डिलीट करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। हो सकता है आपका फ़ोन बहुत स्लो चल रहा होगा, लैग हो रहा होगा या फिर हैंग हो रहा होगा। तो उसका सबसे पहला रीज़न क्या होता है कि आप अपने फ़ोन में बहुत सारी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं, बहुत सारी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं जो काम की नहीं होती हैं। तो अगर आपके फ़ोन में कोई भी ऐसी एप्लीकेशन है जो काम की नहीं है, उसे आप अनइंस्टॉल कर लें। जैसे कि ये एप्लीकेशन देखिए मेरे काम की नहीं है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से इसे अनइंस्टॉल कर दूँगा। ठीक है, तो ये एप्लीकेशन देखिए अनइंस्टॉल हो गई है और थोड़ी देर में यहाँ से हट जाएगी। तो आप अनइंस्टॉल कर ले, ऐसी और भी होगी आपके फ़ोन में तो उसे आप अनइंस्टॉल कर दे जो काम की नहीं है। इससे आपका फ़ोन फास्ट हो जाएगा। इसके बाद अब क्या करना है, कोई भी अगर आप प्ले स्टोर के अलावा बाहर से डाउनलोड करते हैं ऐप को तो उसे आप डिलीट कर दें। कोई भी एपीके अगर आप बाहर से यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, क्रोम से, कोई भी ब्राउज़र से, तो उसे अपने फ़ोन से डिलीट कर दे, क्योंकि वायरस वहीं से ही आता है। ठीक है, इसके बाद अब आप अपने फ़ोन से कैच को क्लियर करें तो सेटिंग्स में जाएं। सेटिंग्स में जाने के बाद अपने फ़ोन के एप्लीकेशन मैनेजर में जाएं और यहाँ पर देखिए आपको बिल्कुल नीचे आके सबसे पहले बड़ी-बड़ी एप्लीकेशन जैसे यूट्यूब स्टोरेज में जाएं और देखिए कैच को क्लियर कर ले यहाँ से, सॉरी क्लियर डेटा ये कैच को यहाँ से क्लियर कर ले। इसके बाद आप और भी एप्लीकेशन देख लें, जैसे व्हाट्सएप हो गया या फिर स्नैपचैट हो गया, तो आप उसे क्लियर कर दें। ऐसे ही करके जो भी ऐप यूज़ करते हैं आप उन सबको क्लियर कैच कर दें। ठीक है, देखिए कितना ज़्यादा कैश था, क्लियर हो गया। इससे क्या होगा, आपकी स्टोरेज बढ़ जाएगी और आप, आपका फ़ोन फास्ट हो जाएगा। अब आप क्या करें, अगर आपने कोई भी एंटीवायरस डाउनलोड करके रखा है, देखिए आप प्ले स्टोर से कोई भी एंटीवायरस डाउनलोड करते हैं, ये एंटीवायरस दावा करते हैं कि ये आपके फ़ोन से वायरस डिलीट कर देंगे, बट ऐसा होता नहीं है। ये और बढ़ा देते हैं आपके फ़ोन में वायरस और उसी वायरस को क्लीन करके दिखा देते हैं। तो आप कोई भी एंटीवायरस को अपने फ़ोन से हटा दे, अगर वो पैसा दे के आपने लिया है तो फिर रखे, वो ओरिजिनल होते हैं, बट जो भी प्ले स्टोर से फ्री के होते हैं वो सब फेक ही होते हैं ज़्यादातर।
इसके बाद आप क्या करें, फाइल मैनेजर में चले जाएं, ठीक है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद अब देखिए यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज में आपको जाना है और देखिए यहाँ पर बहुत सी ऐसी आ, फाइल्स होंगी जो आपके काम की नहीं होगी, अजीब सी होगी। आप देख सकते हैं ये हो गई या बहुत सारी, मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं उसमें क्लिक कर करके जो जिसके अंदर कुछ होगा नहीं होगा तो कुछ काम का नहीं होगा, तो ये सब वायरसेस होते हैं। तो आप इन्हें सब सेलेक्ट कर करके डिलीट कर दें, आपको जो भी काम का नहीं लगता है। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट करा और मैंने डिलीट कर दिया। तो आप भी इसे इसी तरीके से डिलीट कर दें। और एंड में क्या करें, आप अपने फाइल मैनेजर में आए, यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपका शो हिडन फाइल्स डिसेबल होगा, तो इसे इनेबल करें। इनेबल करने के बाद आपको क्या होगा, आपको इंटरनल स्टोरेज में जाना है और यहाँ पर आपको बहुत सारी हिडन फाइल्स दिखेंगी जो आपका आपके फ़ोन में वायरसेस जमा करती है, सब ट्रैश फाइल होती है। तो देखिए ये सब क्लिक कर करके सेलेक्ट करके ये सारी डिलीट कर दें यहाँ से, ठीक है। इसके बाद आपके फ़ोन से वायरस डिलीट हो जाएगा और आपका फ़ोन बहुत ही फास्ट चलने लगेगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।